खबर रतलाम से है जहां तीन हाथ और दो सिरवाले बच्चे का जन्म हुआ है पहले SNCU फिर वहां से इंदोर के MY हॉस्पिटल बच्चे को रेफर किया गया है जावरा के नीम चौक निवासी शाहीन पती सोहिल खान ने शाम साड़े साथ बजे बच्चे को जन्दिया सोनोग्राफी में यह बच्चा जुडवा जैसा दिख रहा था SNCU प्रभारी डॉक्टर नावेद कुरैशी ने बताया कि बच्चे की हालत नाजुक है इस तरह के केस में 35% बच्चे गर्व में ही खत्म हो जाते हैं 40 प्रस्त बच्चे जन्म के 48 घंटे तक ही जिन्दा रह पाते हैं सरजरी का ऑप्सन रहता है लेकिन इसके बाद भी 60-70% बच्चे नहीं बच पाते रतलाम में इससे पहले 2018 और 2019 में इस तरह के दो केस आये थे जिसे बच्चा हुआ है जिसे हम लोग कोजान ट्विन्स पूलता है ठीक है इस बच्चे को जो बच्चा हुआ इसके दो सर है मां के वेड़ में ने यहां ता है मैं अगर प्रक शक्षम हुन जा रहता है चांस देखिया जो डाटा है विलिवल इसमें बतै है कि 35% ऐसे बच्चे घरपाशे में खतम जाते हैं और 40-50% जो बच्चे रहते हैं वो डेवन डेटू पे खतम जाते हैं इसका अभी डीटेल में से लेकिन किस कारण से नहीं पता लगा पाई यह कहना मुश्किल है बच्चा भी पड़ा होता है तो आम दोर पर प्रशानी आती है